इंडस्ट्री के अंदर हम दो टाइप के tapes use करते हैं, एक forming tape और दूसरे होते हैं cutting tapes, cutting tapes वो tapes होते हैं जिसमें हम minute material cut कर सकते हैं, cutting tape का जो picture है वो आप देख सकते हो screen पर, यह हमारा cutting tapes है जिसमें flutes बने हुए हैं और edges से minute material remove होता है, वहीं अगर forming tape की बात करूँ तो यह बिलकु continuous tape होंगे, इसमें threads continuously बनी होगी, forming tape बहुत ही hard material से बनाय जाते हैं और इनके उपर coating होती है, titanium nitride की coating होना जरूरी होता है, जिससे material को deform करके threads बनाय जाते हैं, तो यहाँ पर आपको दोनों चीजों का ध्यान रखना होगा, जब भी आप tapping कर रहे हैं तो अपने tape को पहले connect करेंगे, तो यहाँ पर जो formula use करेंगे, दो अलग-अलग type के formula हैं और हर एक type की thread के लिए अलग formula हमको use करना होगा, ठीक है, तो metric threads होती है, उनका तो formula बहुत ही simple है, आपको dimension इस type से दी रहती है, जैसे m10 into 1.5, इस type की dimension आपको दी रहेगी तो इसमें आपको clear है कि 10 जो दि 1.5 जो है, पिच है, तो इसका जो formula रहेगा, thread diameter minus thread pitch equal to D, तो यह formula रहेगा cutting tape के case में, जब हम बात करेंगे, forming tape के case में, तब हमारा जो formula होगा, thread diameter minus thread pitch upon 2 equal to D, यहाँ पर आपको thread pitch का half value जो है, उसको minus करना है, क्योंकि forming tape में हमको बहुत ही कम material चाहिए, जिससे हम thread बना सकें, ठ ठीक है, तो thread pitch जीतिनी रहेगी, उसका half जो value रहेगी, उसको minus करेंगे, thread diameter में से, तब हमें जो value मिलेगी, वो हमें dia maintain करना है, ठीक है, हम ले रहें nominal diameter, ठीक है, इस चीज़को आप थोड़ा सा ध्यान रखिए, कि TD जो है, nominal diameter है, जो the maximum diameter है, अब बात करते है, NPT और BSPT threads के ल में आप जब देखेंगे, तो 1 by 4 dash 20 TPI, या 3 by 8 19 TPI, या इसी type से जो है, आपको size दी रहेंगे, तो यहाँ पर 1 by 4 जो होता है, ये actual में size होता है, मतब nominal pipe diameter है, उसका size रहेगा, तो 1 by 4 को आप जो है, जो भी chart रहेगी, उसमें से आप value निकालोगे, जो nominal diameter रहेगा, ठीक है, उ centimeter minus 0.975 upon TPI equal to D, ये वाला जो formula है, ये लगाना है आपको cutting tape के case में, यहाँ पर 2 case में आपको बताया है न, वहाँ पर cutting tape के लिए आपको ये formula यूज करना है, TD minus 0.975 upon TPI equal to D, यहाँ पर TPI value of 20 रख देंगे, और TD की जगाँ पर आप रखेंगे 0.25, 1 by 4 है, तो वहाँ पर आपको 1 by 4 की जगाँ पर 0.25, ये value inch में दी हुई है, थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा, जो value inch में दी है, उसको inch में ही रखना है, अगर आपको mm में convert करना है, तो आप पहले diameter निकाल लीजेगा, जैसे कि final result आजाएगा, 0.2013, ये result आया, इसमें आप जो है multiply कर दीजे, 25.4, मतलब mm में convert करने के लिए 25.4 से multiply करोगे, तो आपको value mm में मिल जाएगी, तो ये size आपको maintain करना होगा, hole का, cutting tapes के case में, NPT और BSPT threads, जो रहेंगी उनके case मे है, ठीक है, दूसरा forming tape के case में जो formula use होगा, वो देखिए, td-0.51 upon tpi, equal to d, ये वाला formula आपको use करना है, forming tape के case में, जहाँ पर आपको size दिया रहेगा, 1y4-20 tpi, मैंने एक example set किया है, इसको जो है आप, इसमें value आप put कर देंगे, तो 1y4 की जगह पे, 0.25, minus 0.51 upon 20, equal to 0.2245, ये value आगई inch में, अब इसको mm में convert कर दीजे, 25.4 से, तो result आपको मिल जाएगा, ठीक है, तो ये आपको clear हो गया, कि tapping के लिए हमको, जो formula use करने है, वो ये ही रहेंगे, बस इसमें हमें, दो चीजों का ध्यान रखना होगा, एक त दूसरा कौन से type की thread है, वो वाला, तो I hope आपको ये video clear हो गया होगा, अगर ऐसी कोई और problem है, तो वो आप मेरे साथ share कर सकते हैं, मैं आपको, जल्दी से जल्दी solve करने की कोशिश करूँगा, तो अभी के लिए बस इतना ही, thanks for watching video.